हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल Shara's Tutorial पे बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है बरगीत। बरगीत class 9 का एक पोयम है, ठीक है, और इसके कवि है माधव देव। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बरगीत एक्सप्लेन करूंगी। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस पोएम में क्या है। चलिए देखते हैं हमारे बरगीत में क्या दिया हुआ है। बरगीत में बेसिकली माधव देव ने वात्सल्य प्रेम का बहुत ही मनोरम दृश्य हमारे सामने प्रस्तुत किया है। उन्होंने माता यशोदा और श्री कृष्ण के बीच का जो वात्सल्य प्रेम है उसे एक गीत के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत किया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस पोएम में क्या है। पहला लाइन, मेरो माई ओहो यशोवा आजू हामू बड़ही भुकारी, जो किछु लवनु हमाकू देला नाही खावलो सोही रुखारी। यहाँ पे श्री माधव देव का कहने का मतलब है कि श्री कृष्ण अपनी माता से कह रहे हैं। पहली लाइन देखिए, मेरो, मेरो मतलब मेरी, माई मतलब माँ, ओहो मतलब ओ, यशोदा, ठीक है। तो वो अपनी माँ से बोल रही है, ओ मेरी माँ, ठीक है। आजू हामू, आजू हामू बड़ही भुकारी, आजू मतलब आज, हामू मतलब मुझे, बड़ही मतलब बड़ी, भुकारी मतलब भूख लगी है, ठीक है। आज मुझे बहुत भूख लगी है, मतलब वो अपनी माँ से बोल रही है, ओ मेरी माँ आज मुझे बड़ी भूख लगी है, ठीक है। नेक्स्ट लाइन देखिए, जो किछु लवनु हमाकू देला नाही खावलो सोही रुखारी, मतलब जो, जो कुछ, किछु मतलब कुछ, लवनु मतलब लाकर, हमाकू देला, अपनी माँ से बोल रहे हैं जो कुछ आपने मुझे लाकर दिया, हमाकू मतलब मुझे, देला मतलब देना, ठीक है। जो कुछ आपने मुझे लाकर दिया, नाही खावलो सोही रुखारी, नाही मतलब नहीं, खावलो मतलब खाया, सोही मतलब वह, ठीक है, नहीं खाया। रुखारी क्यों नहीं खाया? क्योंकि रुखारी थे, रुखारी मतलब रुखा हुआ था, रुखा था, ठीक है। तो वो अपनी माँ से बोलते हैं तुम, तुमने मुझे जो भी लाकर दिया उसे मैंने नहीं खाया क्योंकि वह बहुत रूखे थे, ठीक है। तो यहाँ चार लाइन में माधव देव बोलते हैं कि श्री कृष्ण अपनी माता से कह रहे हैं, ओ मेरी माँ आज मुझे बहुत भूख लगी है, ठीक है। जो कुछ तुमने मुझे खाने के लिए दिया था मैंने उससे नहीं खाया, क्यों? क्योंकि वह बहुत रूखे थे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। हामू बिहानत खेरी खिलावत आजू किछुए नाही खावतरी। It means कि हामू मतलब मैं, बिहानत मतलब सुबह से ही, खेरी मतलब खेल, खिलावत सुबह से ही खेल रहा था, ठीक है।
आजू किछुए नाही खावतरी, आजू मतलब आज, किछुए मतलब कुछ भी, नाही मतलब नहीं, खावतरी खाया, ठीक है। तो वो बोल रहे हैं आज मैं सुबह से ही खेल रहा था, ठीक है, इसीलिए मैंने कुछ नहीं खाया, इसीलिए मैंने कुछ नहीं खाया, ठीक है। उसके बाद देखो, तुम ही हमाकू नाही डाकल माई, भूखही बड़ दुख पावतरी, ठीक है। तुम ही मतलब तुमने, हमाकू मतलब मुझे, नाही, नाही मतलब नहीं, डाकल मतलब बुलाना, माई, ठीक है। तो अपनी माता से बोलते हैं तुमने भी बुलाकर मुझे कुछ नहीं खिलाया, ठीक है, तुमने भी आज मुझे नहीं बुलाया। भूखही बड़ दुख पावतरी, भूखही मतलब भूख से, ठीक है, भूख से, बड़ मतलब बहुत, दुख मतलब दुख, पावतरी मतलब मिल रहा है, मतलब मुझे बहुत भूख लगी है, जिसके वजह से मुझे क्या हो रहा है, दुख हो रहा है, बहुत ज़ोरों की भूख लग रही है मुझे, ठीक है। तो यहाँ पे इस चार लाइन का मतलब है कि यहाँ पे श्री कृष्ण बोलते हैं कि मैं आज सुबह से ही खेल रहा था, ठीक है, इसीलिए मैंने कुछ नहीं खाया और तुमने भी मुझे नहीं बुलाया खाने के लिए, इसीलिए मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी है, ठीक है। खाली उदरे हरि हाथ निवेशिए देखत बोलत बानी, खाली मतलब खाली, उदरे मतलब पेट, खाली पेट में, हरि मतलब श्री कृष्ण, हाथ निवेशिए अपने पेट में हाथ फेर कर, देखो यहाँ पे श्री कृष्ण क्या कर रहे हैं, अपने पेट पर हाथ फेर कर अपनी माता से शिकायत कर रहे हैं कि आज मैं कुछ भी नहीं खाया, सुबह से खेल रहा था और तुमने भी मुझे खाने के लिए नहीं बुलाया, इसीलिए मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी है, ठीक है। इस प्रकार वह अपनी माता से क्या कर रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पैरा देखते हैं, नेक्स्ट पेज देखते हैं। आपुन तनय कहू दुख देखी माई नयने झुरावत पानी। आपुन मतलब अपने, तनय कहू मतलब बच्चे की, दुख, दुख मतलब उसके कष्ट को देख कर, ठीक है, देखिए मतलब देख कर, माई मतलब माँ, नयने झुरावत पानी, नयने मतलब आंखें, झुरावत मतलब बहने लगना, पानी मतलब आंसू, ठीक है। तो यहाँ पे दो लाइन का मतलब है कि अपने बच्चे का दुख देखकर माता यशोदा की आंखों से क्या होने लगे, आंसू बहने लगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, पूत पूत बोली आंचल मोचल श्याम शरीरक धूली। फिर क्या करती है, बेटा बेटा बोलकर उनके अपने आंचल से, आंचल मतलब पूत पूत मतलब बेटा बेटा, बोली मतलब बोलकर कहते हुए, ठीक है, आंचल मतलब अपनी साड़ी या जो भी उन्होंने पहना था उसके आंचल से, मोचल मतलब पोंछती है, क्या पोंछती है, श्याम शरीरक धूली, अपने बच्चे के मतलब श्री कृष्ण का शरीर क्या है, श्याम, श्याम वर्ण है, ठीक है। तो उनके शरीर में जो मिट्टी लगी रहती है, धूल लगी रहती है, तो वो क्या करती है माँ यशोदा उनको बेटा बेटा कहकर अपने आंचल से उनके शरीर का सारा धूल मिट्टी पोंछती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट लाइन देखो, मेरा बाप बोली क्षीर पियावत, बाहू मेली कोले तुली। मेरा बाप मतलब मेरो, मेरा, मेरा बाप मतलब यहाँ पे क्या होगा, लाल। मेरा लाल बोली मतलब कहते हुए, क्षीर पियावत, क्षीर मतलब दूध, दूध पिलाती है। बाहू मेली कोले तुली, ठीक है, बाहू मतलब हाथ, मेली मतलब फैलाकर, कोले तुली, कोले मतलब गोद में, तुली मतलब गोद में उठाना, ठीक है। तो इस दो लाइन का मीनिंग है, माता यशोदा क्या करती है, मेरा लाल कहते हुए श्री कृष्ण को अपने गोद में उठा लेती है, फिर उन्हें दूध पिलाती है, ठीक है। यो ही निजानंद सुख ही संपूर्ण, सो हरि मानुस भावतरी, यशोवाकु तन पानहि संतोष, दिन माधव रस गावतरी। यो ही निज आनंद सु, सुख ही संपूर्ण, यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो निज आनंद है, जो भगवान निज आनंद है, जिनको किसी सुख की कमी नहीं है, ठीक है, निज आनंद है, सुख ही संपूर्ण, सुख से क्या है वो संपूर्ण है, परिपूर्ण है। वो क्या करते हैं, सो हरि मानस मानुस भावतरी, वे ही क्या करते हैं, मनुष्य के रूप में अवतरित होकर, सो हरि मतलब वही भगवान, मानुष मतलब मनुष्य, भावतरी मतलब उनके रूप में मनुष्य का रूप धारण करके, ठीक है, मनुष्य के रूप में अवतीर्ण होकर ऐसी लीला दिखाते हैं। यशोवाकु तन पानहि संतोष, ठीक है, वे यशोदा के, यशोदा माता के स्तन से निकले दूध पीकर संतुष्ट होने का मानवीय भाव प्रकट करते हैं। मतलब कि जो भगवान निज आनंद है, जो सुखों से परिपूर्ण है, ठीक है, जो मनुष्य रूप में अवतरित होकर लीलाएं दिखाते हैं, ठीक है, वे आ, माता यशोदा के स्तन से निकले दूध को पी करके क्या करते हैं, मनुष्य का मानवीय भाव प्रकट करना मतलब मनुष्य का भाव प्रकट करना है। जो इमोशंस है, हमें ही मनुष्य को, मनुष्य एक ऐसा जीव है जिसको हर प्रकार के इमोशन, जिसके अंदर हर प्रकार का इमोशन है, हर प्रकार का भाव है, ठीक है। भगवान क्या है, इन भावों से एकदम ऊपर है। भगवान को दुख सुख रोना गाना ये सबसे बहुत ऊपर है भगवान, बट मनुष्य का रूप धारण करके वो क्या करते हैं, इस भाव को प्रकट करते हैं, है ना, इस भाव को प्रकट करते हैं, ठीक है। तो दिन माधव रस गावतरी, तो दिन माधव क्या करते हैं, भगवान की इसी लीला के रस का गुणगान करते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये लेसन कंप्लीट होता है। मेरा ये एक्सप्लेनेशन वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मेरे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और class 9 के स्टूडेंट से प्लीज़ शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे बने रहे रहिए। आपको इस प्रकार के बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस कमिंग डेज़ में मिलते रहेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए बाय, टेक केयर। और अगर पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें और अपना प्यार इसी तरीके से मेरे चैनल को देते रहें। बाय।